हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की पढ़ाई? हम आशा करते हैं कि आपकी पढ़ाई पूरे जोशो खरोश के साथ चल रही होगी और, अ, काफ़ी मज़ा भी आ रहा होगा आपको पढ़ाई करने में, क्योंकि अब आपसे बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे होंगे, लगभग सभी सब्जेक्ट के ढेर सारे क्वेश्चन आपसे बन रहे होंगे। ऑलमोस्ट आपका सिलेबस एंडिंग की तरफ है, तो आपसे मैक्सिमम क्वेश्चन आसानी से बन रहे होंगे और अब आप अपने स्पीड को बढ़ाने पे फोकस कर रहे होंगे। स्पीड और एक्यूरेसी पे फोकस करना आप सबों के लिए ज़रूरी है, क्योंकि स्पीड रहेगा तभी आप maximum question with in time कर पाएंगे। मैक्सिमम क्वेश्चन में आपका अटेम्प्ट होगा। एक्यूरेसी यदि आपकी अच्छी रहेगी तो नॉर्मलाइजेशन में आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। एक्यूरेसी यदि आपकी अच्छी नहीं रहेगी तो नॉर्मलाइजेशन में आपको बेनिफिट नहीं होगा, बल्कि वहाँ आपको लॉस हो जाता है। ठीक है, चलिए तो और साथ ही साथ हम आपसे ये भी आशा करते हैं कि इसके पहले के हमारे वीडियोस को आप सब लोग ज़रूर से देख रहे होंगे। विशेष रूप से cloze test part one, part two, part three को आप सबों ने ज़रूर से देखा होगा और साथ ही साथ इसके पहले के अर्थात लास्ट लेक्चर रीअरेंजमेंट पार्ट वन को आप सब लोग ज़रूर से देखे होंगे। ठीक है, तो रीअरेंजमेंट पार्ट वन में हमने आपको बताया था कि रीअरेंजमेंट क्या होता है, रीअरेंजमेंट कितने टाइप्स के आपके SSC exam में पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका CGL का एग्ज़ाम हो या CHSL का एग्ज़ाम हो, दोनों ही एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने आपको जो टाइप्स आपके SSC exam में अब तक पूछे गए हैं CGL में और CHSL में, इन दोनों ही एग्ज़ाम में जितने भी टाइप्स के रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं अब तक, उन सबों को हमने आपको बताया था, दिखाया भी था। ठीक है, और बहुत सारे पे आ, मतलब बहुत सारे टाइप्स ऐसे थे जिस पे हम लोगों ने क्वेश्चन को सॉल्व नहीं किया था, उनको हम लोग आज के क्लास में करेंगे। इसके बाद फिर हमने आपको बताया था कि रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, अर्थात रीअरेंजमेंट को सॉल्व करने के दौरान वो कौन-कौन से कॉन्सेप्ट हैं जो यूजफुल होते हैं। तो ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट की चर्चा हमने आपके साथ रीअरेंजमेंट पार्ट वन में करी थी। तो यदि आप में से किसी का रीअरेंजमेंट पार्ट वन छूट गया हो तो उसको ज़रूर से देखिएगा, ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी बेनिफिशियल है। हमने आपको ये भी बताया था कि रीअरेंजमेंट का जो बड़ा से बड़ा सेंटेंस आपको गिवन होता है, छोटा सा गिवन हो, छोटा वाला भी पूछा जाता है आपके टीयर वन में, आज उसकी चर्चा भी हम लोग यहाँ पे करेंगे। ठीक है, एक्स वाई जेड पैटर्न की भी चर्चा आज हम लोग यहाँ पे करेंगे।
A B C D pattern की भी चर्चा करेंगे। वन एंड सिक्स गिवन होता है और बीच में जो चार सेंटेंसेस आपको गिवन होते हैं पी क्यू आर एस के टर्म में, उसकी चर्चा भी हम आपके साथ करेंगे। ठीक है, वन एंड सिक्स गिवन नहीं होता है, केवल पी क्यू आर एस गिवन होते हैं या A B C D pattern के गिवन होते हैं। इसकी चर्चा हमने आपके साथ कल करी थी, आज भी कुछ क्वेश्चन हम लोग उस पैटर्न का सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आज के इस क्लास में हम लोग उन सभी पैटर्न पे चर्चा कर लेंगे जो अब तक अपने रिमेनिंग बचे हुए हैं। ठीक है, और साथ ही साथ इसके अलावा हमने आपको जैसे कुछ ऑर्डर आपको बताए थे कॉन्सेप्ट के दौरान, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या होता है भाई, ठीक है, या यदि किसी सेंटेंस में प्रॉपर नाउन हो फिर उसके लिए किसी दूसरे सेंटेंस में किसी प्रोनाउन की यूज की गई हो तो नाउन को पहले रखते हैं, प्रोनाउन को बाद में रखते हैं। ठीक है, ऐसे कुछ चीज़ों की चर्चा हमने आपके साथ करी थी। ऑप्शन का यूज़ करके कैसे रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन को हम लोग SSC एग्जाम में सॉल्व करेंगे, इसकी चर्चा हमने आपके साथ काफ़ी डिटेल में करी थी और इसके ढेर सारे क्वेश्चन भी हम लोगों ने रीअरेंजमेंट पार्ट वन में सॉल्व किया था। ठीक है, तो आइए अब आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहाँ से आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने के पहले हम आपको बताते चलें कि यदि अब तक आपने हमारे YouTube channel competition community को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आप तक जाते रहें। ठीक है, हम लोग मंडे टू फ्राइडे में जो भी क्लास आपको लेते हैं हर एक क्लास का पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराया जाता है। मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी जिस किसी भी टॉपिक का जहां तक का कॉन्सेप्ट आपको बताया गया होता है उन सभी पर बेस्ड एक वीकली प्रैक्टिस सीट हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं। ये दोनों ही चीज़ें, अर्थात जो पीडीएफ है वो और जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है ये, ये दोनों ही चीज़ें अवेलेबल हैं हमारे वेबसाइट पे भी और हमारे ऐप पे भी। तो दोनों में से किसी भी एक सोर्स पे जाके आप वहाँ पे अपना मोबाइल नंबर पुट करके मोबाइल नंबर वेरीफाई करवाएं, फ्री में अपने आप को रजिस्टर करें और उसके बाद आप SSC वाले विंग में चले जाएं। SSC के विंग में जाएंगे, वहाँ पे आपको सारे पीडीएफ और सारे practice sheet with answer available है। ठीक है, इनके अलावा भी कुछ और इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। आप में से बहुत सारे बच्चों का इंग्लिश में वोकैब में बहुत दिक्कत जाता है। ठीक है, इसके लिए हम लोगों ने अपने टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी क्विज चला रखा है। तो वोकैब का एक छोटा सा क्विज होता है, डेली होता है और इसका टाइमिंग है शाम के सात बजे। ठीक है, तो एवरीडे शाम में सात बजे आपका वोकैब का क्विज होता है। इसमें आप सबों को एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए। ठीक है, वोकैब को ठीक करने के लिए आप में से बहुत सारे बच्चों का एक कॉमन प्रॉब्लम होता है, सर वोकैब को ठीक करने के लिए क्या करें, कहाँ से पढ़ें, कहाँ से प्रैक्टिस करें।
देखिए SSC का एक अपना ट्रेंड बना हुआ है, इसमें बहुत सारी चीज़ें रिपीट होती रहती है, जैसे वोकैब, विशेष रूप से वोकैब तो रिपीट होता ही रहता है, रीअरेंजमेंट रिपीट नहीं होता, ठीक है, क्लोज टेस्ट रिपीट नहीं होता, पैसेज रिपीट नहीं होता, कभी-कभी रेयर केस में एक दो बार होता है, ठीक है। तो ये जो आरसी के सेक्शन है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के जो सेक्शन है, ये रिपीट नहीं होते, ठीक है। ग्रामर के क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, बट कॉन्सेप्ट बार-बार रिपीट होता है। जैसे आप, अ, फिक्स प्रेपोजिशन पढ़ते हैं, फ्रेजल वर्ब पढ़ते हैं, ये बार-बार रिपीट होगा, ठीक है। जैसे आपने ग्रामर में टेंस पढ़ा, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ा या और भी कोई टॉपिक पढ़ा, तो उसके कॉन्सेप्ट बार-बार रिपीट होंगे, ठीक है। तो इसके लिए, या आप में से कई बच्चों का ये भी कंप्लेन होता है, सर पढ़ते तो हैं, जब आप पढ़ाते हैं तो सब बात समझ में आती है, जब फर्स्ट टाइम हम भी पढ़ रहे होते हैं तो हमें भी समझ में आती है, बट बाद में जब ढेर सारा टॉपिक हम लोग पढ़ लेते हैं तो फिर समझ में नहीं आता कि ग्रामर का इम्प्रूवमेंट का जो क्वेश्चन बनाते हैं वहाँ पे कौन सा टॉपिक का क्वेश्चन देखना है, कौन सा उसमें कॉन्सेप्ट यूज़ करना है, ये बातें हम लोगों को समझ में नहीं आती। इससे बचने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है, do more and more practice. अब प्रैक्टिस कैसे करेंगे, तो जो भी चैप्टर आप पढ़ते हैं उसको आप बार बार रिपीट करें। लाइक जैसे बच्चों का बड़ा फेवरेट सा टॉपिक होता है टेंस, तो टेंस का जो कॉन्सेप्ट हमने आपको बताया आप उसको बार बार रिपीट कीजिए और उसके क्वेश्चन को बार बार सॉल्व कीजिए। होता क्या है कि जब आप किसी भी एक टॉपिक के कॉन्सेप्ट को सीख करके उसका प्रैक्टिस क्वेश्चन आप लगातार बनाते हैं, बार बार बनाते हैं, बार बार बनाते हैं, एटलीस्ट आप थ्री टू फोर टाइम्स उसको बनाते हैं, तो तीन से चार बार जब आप बनाते हैं तो उसका जो कॉन्सेप्ट है, कैसे क्वेश्चन को टैकल करते हैं, इसका जो कॉन्सेप्ट है, आइडिया है, वो आपके ब्रेन में सेट कर जाता है। और फिर उसके बाद अब आप कहीं से कोई भी क्वेश्चन उठाते हैं तो वो कॉन्सेप्ट आपको जैसे ही दिखाई पड़ता है, आपका ब्रेन एक्टिव हो जाता है, आपका आई एक्टिवली उस पर जाके क्लिक करता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो इन सब चीज़ों का आप यूज़ करें ताकि आपकी एक्यूरेसी मैक्सिमम इंप्रूव कर सके और एक्यूरेसी आपको रिजल्ट में कन्वर्ट करता है, ठीक है। कुल मिला के दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सबसे पहले, जैसे अभी हम लोग बिगिनिंग स्टेज में सीख रहे होते हैं तो सबसे पहले चीज़ों को सीखिए, फिर उसके बाद स्पीड बढ़ाइए, फिर उसके बाद एक्यूरेसी पे वर्कआउट कीजिए। और इन तीनों की यदि ट्यूनिंग हो गई तो आप यकीन मानिए आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सक्सेसफुल हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग, अ, शुरू करते हैं आज अपने रीअरेंजमेंट के सेकेंड पार्ट को। तो पार्ट वन के आगे हम लोग चलते हैं यहाँ से पार्ट टू की तरफ। यहाँ पे देखिए ये कुछ क्वेश्चन है ओलिव ट्री वाला जो हम लोगों ने लास्ट क्लास में सॉल्व किया था। तो रीअरेंजमेंट पार्ट वन का लास्ट क्वेश्चन हमारा यही था। अब आज हम लोग यहाँ से आगे चलेंगे, तो यहाँ से आगे चलते हैं हम लोग और ये देखिए आपके सामने फिर कुछ क्वेश्चन है।
अब देखिए हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि सबसे पहले आपको ऑप्शन देखना चाहिए। ऑप्शन जरा हम लोग देख लें। देखिए ऑप्शन शुरू हो रहा है ए से, सी से, बी से और डी से, मतलब ए बी सी डी चारों से ही शुरू हो गया। अब चारों से शुरू हो गया तो हमने आपको क्या बता रखा है, सबसे पहले आपको चेक करना है प्रॉपर नाउन। यहाँ पे देखिए इसमें प्रॉपर नाउन आपको दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपको प्रॉपर नाउन दिख रहा है। तो ये प्रॉपर नाउन वाले सेक्शन को हम लोग सबसे पहले क्लिक करेंगे। ये हमारा पहला सेंटेंस हो जाएगा, ये हमारा पहला सेंटेंस हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा पहला सेंटेंस हो जाएगा, ये वाला मेरा फर्स्ट सेंटेंस हो जाएगा। ये देखिए इन द बिगिनिंग, शुरुआत में, ठीक है, तो शुरुआत की चर्चा हम करेंगे, लेकिन आप बताइए तो कि किसके शुरुआत में, तो घटना तो पहले बताइए। ये इट देखिए पॉसेसिव एडजेक्टिव, ठीक है, ये देखिए दिस प्रोनाउन एडजेक्टिव है ये भी, ठीक है। तो ये दिस इन्वेंशन इससे शुरू होगा नहीं, दिस दैट से शुरू होगा नहीं, ठीक है, इन द बिगिनिंग शुरू होगा नहीं, इससे शुरू होगा नहीं। अब देखिए चूंकि चारों ऑप्शन अलग अलग लेटर से शुरू हो रहे हैं, पहला ए से, ये सी से, ये बी से और ये डी से। फर्स्ट सेंटेंस हमारा किससे शुरू होगा, पेनिसिलिन से, ठीक है। तो ये जो पेनिसिलिन है ये क्या है, ये प्रॉपर नाउन है। तो प्रॉपर नाउन को हम लोग सबसे पहले प्रेफर करते हैं, पहले प्रॉपर नाउन, उसके बाद रखेंगे कॉमन नाउन या उसके बदले कोई प्रोनाउन, ठीक है। तो ये मेरा पहला हो गया। तो सीधा आप देखिए कि बी वाला कौन सा है, बी वाला एक ही ऑप्शन है, सीधा इसको क्लिक करें हम लोग और आगे यहाँ से निकलते चलें। हम लोग सीधा इसको क्लिक करें और यहाँ से आगे निकलते चलें, ठीक है। हमारा करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर सी। तो आज के इस क्लास में इस तरीके के भी कुछ क्वेश्चन को हम लोग डील करेंगे और उसके बाद रिमेनिंग बचे हुए सारे टाइप्स के क्वेश्चन को भी हम लोग फटाफट यहाँ पे डील करेंगे और कई इंपॉर्टेंट चीज़ों को आज के क्लास में हम लोग सीखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोग देखें जरा, सबसे पहले ऑप्शन देख ले ए बी सी डी, इसमें भी चारों से शुरू हो रहा है। अब चारों से शुरू हो, इसमें देखिए ये देन कनेक्टर से स्टार्ट हो रहा है, कनेक्टर से स्टार्ट हुआ तो ये मेरा आंसर होगा नहीं। अभी देखिए ये आई, ये ही और ये आई। तो सबसे पहले ये देखिए ये क्या है, पर्सनल प्रोनाउन। तो ये पर्सनल प्रोनाउन है तो हमारा प्रेफरेंस होगा आई वाला। अब इन दोनों को जरा हम लोग पढ़ ले। चलिए पढ़ते हैं पहले डी को। I walked across to the blind man, मतलब हम सड़क पार करके एक ब्लाइंड मैन के पास गए, ठीक है। I was going to the market when we saw when I saw a blind man trying to cross the street. तो जब हम मार्केट जा रहे थे तब हमने देखा कि एक ब्लाइंड मैन है, एक अंधा व्यक्ति है जो सड़क को पार करने का कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले जब ये देखा कि अंधा व्यक्ति है सड़क पार करने की कोशिश कर रहा है, तब ये गया होगा उसके पास। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, बी और डी एक साथ आएगा, बी डी। अब देखिए बी डी वाला ऑप्शन कौन सा है, ये एक ही है बी वाला ऑप्शन, तो इसमें हमें डी पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं थी, सीधा बी को क्लिक करना था। इस बी वाले को पहले नंबर पे जिसमें दिया गया था उसको क्लिक कर देना था, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते, अब यहाँ पे आइए, ये देखिए ये फिर आपको थोड़ा सा नया पैटर्न का क्वेश्चन मिला। इसमें देखिए क्या है भाई, तो ए बी सी डी करके दिया हुआ है, छोटे छोटे सेंटेंस है, ठीक है, एकदम छोटा छोटा सेंटेंस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके CHSL और CGL 2020 के। तो ये है CGL 2020 का क्वेश्चन, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए हम लोग Jody sorry Jody went to the kitchen. ये देखिए जॉडी क्या है, प्रॉपर नाउन है, ठीक है। अ पैन ऑफ मिल्क, ये जॉडी, ये देखिए फिर से, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये फ़ोन, फ़ोन क्या होता है भाई? तो फ़ोन का आप में से कई बच्चे हो सकता है कि मीनिंग नहीं जानते हो। फ़ोन क्या होता है? डियर का बच्चा होता है, हिरन का बच्चा होता है, हिरन के छोटे बच्चे को हम लोग कहते हैं फ़ोन, ठीक है। अब आ जाइए इसमें जरा हम लोग देखें, सबसे पहले ऑप्शन को रीड करें। देखिए ऑप्शन दो ऑप्शन है ए से, दो ऑप्शन है बी से, अर्थात सी हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, डी यहाँ पे गिवन नहीं है तो डी हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं, इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा हमारा पहला सेंटेंस, ठीक है। तो देखिए इस सेकंड वाले सेंटेंस में कोई प्रॉपर नाउन नहीं है, फर्स्ट वाले सेंटेंस में प्रॉपर नाउन है, तो सेंटेंस शुरू किससे होगा? ए से होगा। अब ये में देख लीजिए, या तो ये होगा या तो ये होगा। अब दोनों में देखिए इसमें ए के बाद बी दिया हुआ है, इसमें ए के बाद डी दिया हुआ है। अब ए के बाद बी और डी को पढ़ लें हम लोग। बी में लिखा है a pan of milk stood on the kitchen shelf, ठीक है। डी में जरा पढ़े, द फॉन फॉलोड हिम। अब ये जॉडी जब किचन में गया तो उसका पीछा करते हुए उसके साथ साथ कौन चला गया? जो हिरन का बच्चा था वो भी चला गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा आंसर। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? बी डी वाला, मतलब सॉरी ए डी। आंसर क्या बनेगा? ए डी, ए डी यानी ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए प्रॉपर नाउन की तो एकदम बारिश हो गई। सबसे पहले इसमें ऑप्शन को जरा देख लें हम लोग। दो ऑप्शन शुरू हो रहा है बी से, दो ऑप्शन शुरू हो रहा है डी से, दो बी से और दो डी से। तो सी हमें पढ़ने की जरूरत नहीं, ए हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। ऐसे भी यहाँ देखिए बट लगा हुआ है तो ये पहला सेंटेंस होगा नहीं, हाउएवर से शुरू हो रहा है ये पहला सेंटेंस होगा नहीं। ये भी हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि यदि कोई सेंटेंस हाउएवर से, डेस्पाइट से, नेवरदिलेस से, not not with standing से, ऐसे वर्ड से शुरू हो तो वो हमारा पहला सेंटेंस नहीं होता, ठीक है। उसको हम लोग आगे के पार्ट में रखते हैं। फर्स्ट सेंटेंस हमारा नहीं होता। हमारा सबसे पहला काम क्या होता है कि इस पैटर्न का जब भी क्वेश्चन दिखाई दे, यहाँ पे या तो ए बी सी डी लिखा हुआ हो या यहाँ पे पी क्यू आर एस लिखा हुआ हो, इसमें फर्स्ट और सिक्स पार्ट गिवन नहीं हो, पहला और छठवां सेंटेंस इसमें गिवन नहीं हो, तो उसको बनाने के लिए हम लोग इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करते हैं। इस कॉन्सेप्ट में क्या करते हैं, सबसे पहले फर्स्ट सेंटेंस को हम लोग प्रेफर करते हैं। सबसे पहला काम होता है कि हम फर्स्ट सेंटेंस ढूंढें कि इन चारों में से पहला कौन सा होगा, ठीक है। ऑप्शन का यूज हम लोग करते हैं एलिमिनेट करने के लिए, अपने काम को आसान करने के लिए, ठीक है। अब इन दोनों को जरा पढ़ के देखिए। यहाँ पे रोमुलस एंड रीमस, ये दो व्यक्ति हैं, दो प्रॉपर नाउन है, तो प्रॉपर नाउन वाला ही होगा हमारा पहला सेंटेंस, तो या तो डी होगा या तो ये होगा। देखिए ये दो व्यक्ति हैं, went to the hill to build the city of Rome, ये दोनों मिलके पहाड़ पे गए, ठीक है। किस काम के लिए गए भाई? तो पहाड़ियों पे ये लोग गए कि एक रोम सिटी बनाएंगे, एक शहर की हम यहाँ पे स्थापना करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये हो जाएगा। उसके बाद देखिए रीमस है टू द सिटी, तो सबसे पहले देख लीजिए कि हमारा आंसर क्या बनेगा, डी से शुरू होगा। अब डी से देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, डी के बाद बी और डी के बाद सी। अब इन्हीं दोनों में से कोई एक आंसर आएगा। अब देखिए ये पहले यहाँ झगड़ा करना शुरू कर दिए, तो जाते जाते कोई झगड़ा करना थोड़ी शुरू कर देगा, पहले बाता बाती होगी, पहले एक कुछ बोलेगा, जैसे ये जो रोमुलस है ये कुछ बोलेगा, फिर रीमस बोलेगा, दोनों की बात में बनेगी नहीं तब जाके झगड़ा होगा, इसलिए डी के बाद सी हमारा आंसर नहीं होगा, ये कैंसिल हो गया। अब हमारा आंसर क्या बन जाएगा, डी के बाद बी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आते हैं हम लोग, यहाँ पे देखें जरा ऑप्शन, यहाँ पे ऑप्शन ए, बी और डी से, तो सी हमें पढ़ने की जरूरत नहीं। सी यदि हमें नहीं भी पढ़ना होता, पढ़ना नहीं है अभी यहाँ पे, लेकिन इनकेस यदि सी से भी कोई ऑप्शन दिया हुआ होता तो देख लीजिए यहाँ पे नोवेयर है। नोवेयर क्या है, कनेक्टर है। कनेक्टर और कंजक्शन से हमारा फर्स्ट सेंटेंस शुरू नहीं हो सकता, तो ये पहले कैंसिल है, पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। ये देखिए बट ये पहले ही कैंसिल हो गया, डी से हमारा पहला सेंटेंस शुरू नहीं होगा। अब हमारा जो पहला सेंटेंस होगा या तो बी ये वाला होगा या तो ए वाला होगा, ठीक है। अब देखिए जरा ए को हम लोग पढ़ते हैं, some Europeans demand that Europe slam its gate. कुछ यूरोपियन लोग डिमांड करते हैं, मांग करते हैं कि यूरोप को अपना दरवाजा बंद कर देना चाहिए, ठीक है। अब जरा बी को पढ़े हम लोग, बी में क्या लिखा हुआ है, today more and more humans are crossing more and more borders in search of a job. आज के डेट में बताया जा रहा है कि आजकल ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज़्यादा से ज़्यादा बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं, किस के लिए, किस काम के लिए कर रहे हैं भाई, तो जॉब के तलाश में, जॉब के लिए, ठीक है। तो जॉब की तलाश के लिए बहुत सारे लोग यूरोप जा रहे होंगे, इसलिए यूरोपियन लोग डिमांड कर रहे होंगे कि भाई आप बाहर वालों के लिए अपना दरवाज़ा बंद कीजिए। अर्थात हमारा पहला सेंटेंस क्या बनेगा, बी बनेगा, ठीक है। पहला क्या बनेगा, बी बनेगा। बी से देखिए दो ऑप्शन शुरू हो रहे हैं, बी ए और बी सी, तो बी के बाद सी नहीं आएगा, सीधा आ जाएगा बी के बाद ए। तो सबसे पहले लोग वहां पे जाना शुरू करेंगे, फिर यूरोपियन लोग उसको बंद करने की डिमांड करेंगे। चलिए जरा सी को पढ़ के देख भी लिया जाए। नो वेयर इज इट, यहाँ पे nowhere is it more apparent than in Europe. और ज़्यादातर लोग कहाँ जा रहे हैं, यूरोप में जा रहे हैं, ठीक है। ज़्यादातर लोग कहाँ जा रहे हैं, यूरोप में जा रहे हैं। तो ज़्यादातर लोग यूरोप में जा रहे हैं, इसलिए सब यूरोपियन लोग इसको डिमांड किए कि यूरोप को जो है अपना गेट बाहरी लोगों के लिए बंद कर देना चाहिए। तो अब इस कारण से ये मेरा आंसर नहीं बनेगा। अब हमारा आंसर क्या बनेगा, correct answer is option number A B C. Next आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे चलते हैं इस क्वेश्चन में। यहाँ पे देखिए हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, इन सच प्लेसेस। सबसे पहले ऑप्शन को देखें, ऑप्शन देखिए बी से शुरू हो रहा है, सी से और डी से, मतलब ए को पढ़ने की जरूरत नहीं है, कैंसिल हो गया। अब यहाँ देखिए डी से शुरू हो रहा है तो ये कैंसिल, ये कैंसिल, इसी से होना चाहिए। इसमें जरा देखिए टोटली विदाउट वाटर, ठीक है। Some deserts are almost totally without water, मतलब कुछ डेजर्ट ऐसे हैं, कुछ मरुस्थल, कुछ रेगिस्तान ऐसे हैं जहाँ पे पानी लगभग नहीं है, ठीक है, जहाँ पे पानी बिल्कुल समाप्त है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा आंसर किससे शुरू होना चाहिए, बी से। अब बी के बाद देखिए दोनों में बी ए बी ए, यहाँ देख लीजिए बी ए बी ए। अब डिफरेंस कहाँ पे है, यहाँ पे है सी डी और यहाँ पे डी सी, तो ए में है डी सी और डी में है सी डी, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं हम लोग यहाँ पे, हम लोग चेक करें कि ए के बाद अब क्या आना चाहिए। In such places strong winds blow raising heaps of sand. ये देखिए रेजिंग हीप्स ऑफ सैंड, मतलब जो बालू है, जो रेत होता है, उसका अंबार लग जाता है, ऐसे इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। This sand is deposited in huge mounds called sand dunes. अब ये देखिए ये सैंड ड्यून्स है और यहाँ भी देखिए लिखा हुआ है these dunes. Board को थोड़ा हम क्लियर कर दें। यहाँ देखिए सैंड ड्यून्स लिखा हुआ है और यहाँ भी these dunes लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये, ये लास्ट में आएगा और ये सेकंड लास्ट में होगा, मतलब ये कि सी डी वाला आंसर होगा। ये देखिए सी डी लिखा हुआ तो बी से शुरू होगा और सी डी लास्ट वाला होगा। कई बार ऐसा भी हम लोगों के साथ कंफ्यूजन क्रिएट होता है। कई बार आप देखेंगे रीअरेंजमेंट को सॉल्व करते समय कई बार ऐसा होगा कि यदि पहला सेंटेंस मिल गया तो उसके बाद सेकंड हम किसको रखें ये डिसाइड नहीं होता। कई बार आपको फर्स्ट सेंटेंस ही समझ में नहीं आएगा, यहाँ भी आपको कभी-कभी दिक्कत जाती है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं कि एंडिंग वाला देख लेते हैं, लास्ट वाला कौन सा होगा या सेकंड लास्ट वाला कौन सा होगा या लास्ट का दोनों कौन सा होगा, ठीक है। ऐसे पैटर्न में उससे भी हमारा रीअरेंजमेंट सॉल्व हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए ये ड्यून्स था, this sand, और यहाँ देखिए उसको क्या बताया गया तो इसको कहते हैं ड्यून्स, और यहाँ पे बता दिया गया these dunes. तो सबसे पहले ड्यून को यहाँ पे डिफाइन किया गया, उसके बाद यहाँ पे बताया गया कि ड्यून क्या करता है भाई, तो move endlessly across the desert. वो एंडलेसली मतलब वो कभी समाप्त नहीं होता, एक जगह से शिफ्ट कर जाता है दूसरे जगह, दूसरे जगह से फिर तीसरी जगह, हवाओं के कारण, ठीक है। बात समझ में आई। अर्थात कि यहाँ पे हमारी स्टोरी एंड हो रही है तो हम इसको भी चेक कर ले सकते हैं, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बना, C D, sorry C D नहीं होगा, ये डी सी होगा, पहले डी आएगा और उसके बाद सी, तो ये कैंसिल। हमारा आंसर क्या बना, हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े हम लोग। अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ देखिए सबसे पहले ऑप्शन की तलाश में चलते हैं हम लोग। ऑप्शन देखिए ए से शुरू हो रहा है, बी से, सी से, डी से, मतलब चारों के चारों ऑप्शन हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ जरा ध्यान से देखिए, जब चारों दिखने को मिल रहा है हम लोगों को, और यहाँ देखिए ऑन the answer ये प्रीपोजिशन से शुरू हो रहा है, you pronoun, ये देखिए एडजेक्टिव, ठीक है, ये if condition बता रहा है। तो सबसे पहले जब हम लोग इसको देखते हैं तो हमें यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, one two three four. Every question is followed by four answer choices marked one two three four, जैसा कि आपके एग्जाम में होता है। प्रत्येक क्वेश्चन में कितने ऑप्शन होते हैं, तो चार ऑप्शन होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा आंसर क्या बनना चाहिए, सी वाला। तो हम सीधा सी वाला एक ही ऑप्शन है, हम क्लिक करेंगे और आगे निकल चलेंगे। इसके आगे हमें ढूंढने की कुछ भी जरूरत नहीं होती। अब यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में क्या करें हम, सबसे पहले ऑप्शन देख ले, ए बी सी डी, इसमें भी चारों ऑप्शन शुरू हो रहे हैं, चारों ही ए बी सी डी चारों से एक एक ऑप्शन गिवन है। अब ये देखिए ये क्या है, प्रोनाउन, ये क्या है, प्रोनाउन, ठीक है, ये क्या है, प्रोनाउन। और ये देखिए गमक घर, ये क्या है, प्रॉपर नाउन। तो पहला सेंटेंस किससे शुरू होगा, गमक घर प्रॉपर नाउन से, तो सी वाला ऑप्शन उठाइए और आंसर कर दीजिए। तो आपका आंसर क्या बना, आपका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। आपका आंसर क्या बनेगा, तो आपका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब चलते हैं इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन के ऑप्शन को जरा देखें हम लोग, दो ऑप्शन बी से, दो ऑप्शन डी से, दो बी से और दो डी से, तो सी पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत नहीं, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे देखिए whale hunting, whale proper noun, whale hunting, ठीक है। चर्चा किसकी हो रही है, वेल हंटिंग की हो रही है। डी को जरा पढ़ लीजिए, it was extremely, it was extremely difficult. तो सबसे पहले ऑप्शन ये जो सेकंड सेंटेंस है इसमें क्या बताया गया, whale hunting is not easy, तो ये वेल का हंटिंग आसान नहीं है। अब डी में क्या बताया जा रहा है, इट वॉज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, मतलब ये क्लियर है कि बी के बाद क्या आएगा, डी आएगा। तो बी के बाद डी वाला देखिए, बी के बाद डी वाला ये है, तो सीधा इसको क्लिक कीजिए, आगे निकलिए, आपका आंसर इसी तरीके से बनता हुआ आगे चला जाता है। नेक्स्ट अब अदर चले हम लोग इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन के सबसे पहले ऑप्शन को देखें, ए बी सी डी चारों से ऑप्शन हमारे शुरू हो रहे हैं। यहाँ देखिए ऑन द वन हैंड मतलब एक छोर पे, वाइल, वाइल से कभी सेंटेंस हमारा शुरू नहीं हो सकता क्योंकि ये हमारा पहला सेंटेंस नहीं हो सकता, क्योंकि ये क्या है, कनेक्टर है। डेमोक्रेसी ये हो सकता है। ऑन द अदर, तो सबसे पहले होना चाहिए था बी, जरा पढ़ के देखें बी को हम लोग। Democracy rest on at tension between two different principles, तो जाहिर सी बात है कि हमारा आंसर क्या हो गया, बी हो गया, क्योंकि ऑन द अदर हैंड मतलब दूसरी तरफ, दूसरे छोर पे, तो ये होगा नहीं भाई, पहली घटना तो बताइए, तो पहला उसके बाद ही आएगा दूसरा। और यहाँ देखिए वन हैंड, ये वन हैंड है और ये ऑन द अदर, तो ये पहले पहली बात बता रहा है, ये दूसरा कंडीशन बता रहा है, ये वाइल होगा नहीं, तो ये बचा हमारा प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन वाला हमारा आंसर होगा। तो बी वाला ऑप्शन ढूंढ लीजिए, बी वाला ऑप्शन एक ही है, आंसर क्लिक कीजिए, आगे बढ़ते रहिए। नेक्स्ट अगले इस क्वेश्चन में चले हम लोग, यहाँ पे देखें, यहाँ पे कैसे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। He confessed that the only, सबसे पहले ऑप्शन को देखें हम लोग, ए बी और डी, मतलब सी हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सी हमें पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, सी हमारा पहला नहीं होगा, तो पहला या तो ए होगा या तो बी होगा या तो डी होगा। अब यहाँ देखिए ये प्रोनाउन से शुरू हो रहा है, ऑन माई सेकंड विजिट, यहाँ देखिए इसमें ये आ गया प्रॉपर नाउन, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए में देखिए कोई प्रॉपर नाउन है क्या, नहीं है, यहाँ पे स्नेक्स की चर्चा की गई। अब जरा बी को आप पढ़ लीजिए ताकि क्लियर हो जाए। On my second visit to West Africa, West Africa के सेकंड विजिट में I met a young man on बोर्ड द शिप, मतलब जब हम जहाज़ में चढ़े, पानी वाले जहाज़ में जब हम चढ़े तो वहाँ पे सेकंड विजिट में हमको क्या मिला, तो एक यंग मैन मिला, एक आदमी मिला मुझे, ठीक है। He confess that the only thing he was afraid of was snake, मतलब उसने स्वीकार किया कि वो एक ही चीज़ से डरता है, किससे, स्नेक से। तो ये हमारा पहला होगा, इसके बाद ये नहीं आएगा, उसके बाद कोई और सेंटेंस आना चाहिए। तो बी वाला ऑप्शन है, बी के बाद ए नहीं आएगा, बी से पहला होगा और बी के बाद ए नहीं आएगा। तो जाहिर सी बात है कि बी से अगर पहला शुरू हो रहा है तो बी वाला दो ही ऑप्शन था, ये कैंसिल हो गया, तो वो हो गया हमारा आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़े यहाँ से हम लोग नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पे आइए, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, ये कुछ ऐसा क्वेश्चन है जिसको आप देखेंगे तो आप इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं और कई बार तो आपको फर्स्ट सेंटेंस इसमें पता ही नहीं चलेगा। फर्स्ट पता चलेगा तो फर्स्ट के बाद किसको रखे ये हम लोगों को समझ में नहीं आएगा, कंफ्यूजन आपको क्रिएट करेगा। अब इसमें जरा देखिए, इसको ध्यान से पढ़िए। सबसे पहले ऑप्शन देख लिए हम लोग, देखिए ए, बी और डी, यानी कि सी हमारा पहला नहीं हो सकता, सी को पढ़ना ही नहीं है पहले के लिए, ठीक है। अब इन्हीं तीनों में से कोई एक होगा, द अदर, द अदर मतलब इसके पहले कोई कंडीशन बताया गया होगा। ये देखिए वन मैन, तो ये पहला व्यक्ति और अदर मतलब दूसरा व्यक्ति, ठीक है। ठीक है भाई, तो पहले दोनों व्यक्ति की चर्चा तो कीजिए, दोनों को इंट्रोड्यूस तो कीजिए। पहले किसी चीज़ का क्या करते हैं हम लोग, इंट्रोडक्शन देते हैं। तो सबसे पहले इंट्रो हम लोग देंगे, पहले परिचय कराएंगे, उसकी चर्चा करेंगे, उसके बाद उसको हम लोग धीरे धीरे वन बाय वन एक्सप्लेन करना शुरू करते हैं, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं यहाँ पे हम लोग जरा डी को पढ़ते हैं। The two men who boarded the train from Denver were an odd pair. ये डेनवर कोई जगह है, देखिए ये प्रॉपर नाउन आ गया, इस बेसिस पे भी हम कह सकते हैं कि ये हमारा पहला होगा। तो डी में देखिए दो ऑप्शन गिवन है, ये डी सी है और ये डी बी है। अब हमें देखना होगा कि डी के बाद हम सी को रखें या डी के बाद बी को रखें, ठीक है। अब जरा देखिए इसमें हम कैसे चेक कर सकते हैं, इसको जरा पढ़ते हैं हम लोग। इसको कई बार ऐसे सेंटेंसेस आपको मिलेंगे तो आपको पढ़ने की ज़रूरत भी होती है, ठीक है। बट ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी आपको देखने को मिलते हैं। टीयर वन की बात करें तो टीयर वन के पेपर में। चलिए जरा सी को हम लोग पढ़ते हैं, क्योंकि डी के बाद या तो सी आएगा या तो डी के बाद बी आएगा। तो पहले सी को पढ़ते हैं। But the most striking thing was that they were handcuffed together, ठीक है। मतलब सबसे जो अजीबोगरीब बात थी वो ये थी, सबसे ज़्यादा आकर्षण की बात उनके अंदर ये थी कि दोनों हैंडकफ्ड से, मतलब हथकड़ी से दोनों एक साथ बंधे हुए थे। मतलब एक के हाथ में, एक के राइट हैंड में लगा होगा, दूसरे के लेफ्ट हैंड में लगा होगा हथकड़ी, ठीक है। और एक ही हथकड़ी से दोनों एक साथ बंधे हुए थे, ठीक है। अब जरा बी को भी हम लोग पढ़ लें। डी के बाद सी हम लोगों ने पढ़ लिया, डी के बाद बी को भी पढ़ लें हम लोग। One man had a handsome presence with a bold and frank look, मतलब पहले व्यक्ति का जो आउटलुक था वो बढ़िया था, हैंडसम था, ठीक है। The other was a ruffled, Glum faced man heavily built and roughly dressed. और पहला व्यक्ति जो था, पहला व्यक्ति हैंडसम था और जो दूसरा व्यक्ति था वो रफली था, मतलब गंदा संदा दिख रहा था। और सबसे अच्छी बात ये थी कि दोनों को एक ही हथकड़ी से बंधा हुआ था, दोनों एक ही हथकड़ी से साथ में बंधे हुए थे, ठीक है। तो सबसे पहले कि इन दो व्यक्तियों की चर्चा हुई, दो के बाद पहले को बताए, फिर दूसरे को बताए और फिर दोनों को एक साथ कंक्लूड कर दिए। मतलब ये कि सी क्या है मेरा लास्ट है। तो आप सी देखिए कि डी से तो शुरू हो रहा है हमारा, पहला किससे शुरू होगा, डी से। अब सी आना चाहिए लास्ट में, तो आप सी को देख लीजिए लास्ट में किसमें, इसमें, तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ पे आते हैं, इसमें देखिए ऑप्शन किससे शुरू हो रहा है, चारों से एक एक ऑप्शन शुरू हो रहे हैं, ए बी सी डी सबसे। अब सबसे पहले यहाँ देखिए ये robin couple, the robin couple, देखिए देखते के साथ आपको क्या दिखाई दे रहा है, रॉबिन कपल। ये वन मॉर्निंग, एक मॉर्निंग में कोई घटना घटी, ये प्रोनाउन, तो ये हमारा पहला सेंटेंस होगा नहीं, चूंकि हमें प्रॉपर नाउन यहाँ मिल चुका है। वंस दे हैड, दे किसके लिए यूज किया गया, कपल के लिए, तो ये प्रोनाउन आ गया, इसके बाद आएगा इसके, ये पहला हमारा नहीं हो सकता, पहले प्रॉपर नाउन उसके बाद उसके लिए रिलेटिव कॉमन नाउन या उसके लिए रिलेटिवली, अ, प्रोनाउन का यूज हम लोग करते हैं, ठीक है। तो इसका यूज किस, किसके लिए किया गया, कपल के लिए। वी, अब ये देखिए वी फाउंड, अब वी किसके लिए, इसी के लिए, रॉबिन कपल के लिए। ये वी भी किसके लिए, उसी के लिए। तो दैट इज यहाँ से क्लियर है कि हमारा आंसर पहला जो होगा, फर्स्ट सेंटेंस जो होगा इस रीअरेंजमेंट का, वो किससे शुरू होगा, सी से। सी से एक ही ऑप्शन शुरू हो रहा है, सीधा क्लिक कीजिए, आगे बढ़ते रहिए। नेक्स्ट आगे, he believe, he lived in a small house. अब देखिए इसमें क्या है ऑप्शन, इसका भी पहले देख लें, दो ए से शुरू हो रहा है, दो बी से शुरू हो रहा है, मतलब सी और डी हमारा पहला नहीं है। ऐसे भी ये बट से शुरू हो रहा है और ये आफ्टर से शुरू हो रहा है, तो ये पहला होना भी नहीं था। अब यहाँ जाइए एज बोथ, चूंकि दोनों, अब दो हैं कि एक है ये कैसे पता चलेगा भाई, तो बोथ कैसे आया, बोथ का यूज दो व्यक्ति या वस्तु के लिए करते हैं। अब जरा ए पढ़ के देखें, he lived in a small house near the main road of a village. तो किसी व्यक्ति के बारे में बताया जा रहा है कि वो कहाँ रहता था भाई, तो गांव में मेन रोड के पास रहता था, ठीक है। अब ये व्यक्ति कैसा है, अभी अकेला है, और यहाँ पे बोथ आ गया, मतलब डबल हो गया है। यहाँ भी देखिए देम लिखा हुआ है, मतलब यहाँ भी एक से ज़्यादा हो चुका है। एक से ज़्यादा होने के लिए उसको क्या होना होगा, तो ये देखिए दिया है आफ्टर ही गॉट मैरिड, अच्छा शादी कर लिया, शादी करने के बाद अब क्या हो गया, पेयर हो गया, पेयर हो गया तो प्लूरल बन गया, ठीक है। He started a tailor shop, मतलब क्लियर है कि पहला कौन सा होगा, तो ए होगा। ए के बाद किसको रखेंगे, तो डी को रखेंगे। तो ए डी वाला ऑप्शन देखिए, ए डी वाला ये ऑप्शन ये है हमारा करेक्ट आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आगे चलते हैं, यहाँ पे देखिए हम लोग इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या देखने की जरूरत है, दो ऑप्शन शुरू हो रहा है बी से, दो ऑप्शन शुरू हो रहा है डी से।
दो बी से और दो डी से, तो सी को पढ़ना नहीं है, ए को पढ़ना नहीं है। अब जरा इसको पढ़ के देखिए हम लोग। थ्री और four soldiers holding torches were standing around a ditch, मतलब तीन या चार सैनिक जो थे टॉर्च लिए हुए हाथ में कहाँ खड़े थे, standing, were standing around a ditch. Ditch मतलब समझते हैं खाई, गड्ढा। जैसे दो खेत के बीच में जो गांव से जुड़ा हुआ इंसान हो वो इसको समझ पाएगा। आ, दो खेत के बीच में जो छोटी सी नाली टाइप की होती है, ठीक है, उस टाइप का गड्ढा वाला पार्ट, जैसे पानी वानी पटाने का काम करते हैं किसान, ठीक है। तो या तो ये होगा या तो बी होगा। Two men were fighting crying out and cursing, मतलब दो लोग जो थे झगड़ा कर रहे थे, चिल्ला रहे थे एक दूसरे पे, एंड कर्सिंग, और एक दूसरे को गंदी गंदी बातें कर रहे थे, दूसरे को क्या कर रहे थे, कर्स कर रहे थे, ठीक है, श्राप दे रहे थे। नेक्स्ट आगे उसके पढ़े हम लोग at the bottom of the ditch. तो सबसे पहले यहाँ देखिए ये डिच और ये डिच, कॉमन चीजें मिल गई, मतलब ये कि ये दोनों सेंटेंस तो साथ में रहेंगे। अब इन दोनों में से हम किसको पहले रखें हमें पता नहीं है, ठीक है। अब जरा ए और सी भी पढ़ लें। They were covered with mud from head to foot, और वो लोग जो थे, वो लोग कौन, जो चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, झगड़ा कर रहे थे, ये लोग। अब चूंकि ये जो सोल्जर्स हैं ये तो सर से पैर तक मिट्टी में, मिट्टी में सने हुए होंगे नहीं, ठीक है। तो अब ये हमारा सेकंड नहीं हो सकता। Stop that shouted, shouted the sergeant. अब ये सर्जेंट क्या होता है भाई, सेना का जो uh, एक प्रकार का कह सकते हैं अनाधिकृत लीडर, ठीक है, या सीनियर व्यक्ति जो अपने आप को उसका, उस ग्रुप का लीडर मानता हो, ठीक है। तो ये जो सिपाही लोग थे, सिपाही लोगों का जो सर्जेंट था, ठीक है, इसका जो ग्रुप लीडर था, उसने उन लोगों को कहा स्टॉप that, मतलब ये चिल्लाते हुए कहा कि चुप रहो, रुको, ठीक है। अब देखिए ये रुकवाने का काम किया, मतलब सबसे पहले ये समझिए कि ये बात कब हुई होगी, लास्ट में, ठीक है। जब इन लोगों ने, सिपाहियों ने देखा कि दो लोग हैं, दो लोग आपस में झगड़ा कर रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे को कर्ज कर रहे हैं, और वो लोग कैसे हैं, तो सर से पैर तक मिट्टी से लिपटे हुए हैं, गंदे हो गए हैं, ठीक है, झगड़ा करके, या उसी में डिच में जो पानी वगैरह रहा होगा गांव में, उसी में दोनों झगड़ा करने के क्रम में उठा पटक किए होंगे, दोनों के पूरे शरीर में सर से पैर तक मिट्टी लगा हुआ होगा, ठीक है। तो ये लोग जब झगड़ा कर रहे थे तो इसने देखा और इसने कहा चिल्लाते हुए स्टॉप that, ठीक है। मतलब क्या है कि हमारा फर्स्ट सेंटेंस किससे शुरू होगा, तो अब फर्स्ट सेंटेंस हमारा शुरू होना चाहिए किससे, डी से। अब चलिए ये तय हो गया कि ये दोनों तो नहीं होगा। अब डी के बाद किसको रखना है, ये अगर क्लियर नहीं हो तो हम लास्ट वाला चेक कर लेंगे कि लास्ट में हम किसको रखें। तो अब आप बताइए कि लास्ट में किसको रखा जाए। लास्ट में किसको रखेंगे हम लोग, सी को। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, डी बी ए सी। क्या बनेगा, डी बी ए सी। और देखिए ये डिच ये डिच, मतलब इन दोनों का पेयरिंग बन रहा था, तो ये पेयरिंग हम लोग ढूंढ लेते हैं कॉमन वर्ड के आधार पे। तो बी और डी एक साथ रहना था, उसमें डी को रखेंगे पहले और बी को रखेंगे सेकंड में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कभी-कभी ऐसे सेंटेंसेस आपको मिलते हैं जिसमें थोड़ा सा आपको रीडिंग डालने की ज़रूरत होती है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन, पहला ऑप्शन ए बी और डी, मतलब सी को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, कैंसिल। अब चलिए इसमें देखें द फर्स्ट टू गेम्स, पहला दो गेम, तो पहले आप गेम तो बताइए, एंड द सेकेंड टू, मतलब टोटल चार गेम बताया जा रहा है, तो चार गेम पहले आप इंट्रोड्यूस तो कीजिए। इन अदर वर्ड्स ये तो पहला होगा नहीं। एज गेम्स चेस बास्केटबॉल, मतलब दो गेम मिल गए, ठीक है। Different from leapfrog and playing house, मतलब ये दो गेम हो गया और ये दो गेम हो गया। तो सबसे पहले इसको इंट्रोड्यूस करेंगे, तो ये हो गया हमारा पहला सेंटेंस, अर्थात हमारा पहला सेंटेंस किससे शुरू होगा, बी से। अब बी में देखिए यहाँ दो ऑप्शन है, बी के बाद हम किसको रखें, सी को रखें कि ए को रखें, ठीक है। तो सबसे पहले बी के बाद सी को रखें या डी को रखें, ठीक है। अब देखिए तो यहाँ पे चार गेम आया, चार गेम में से पहला दो बताया गया और फिर बाद वाला दो बताया गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा सेकंड, तो ये पहला और ये दूसरा, तो बी डी वाला होगा हमारा आंसर बी डी, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से फिर आगे निकलते हैं। यहाँ पे देखिए आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे इस सेंटेंस में देखिए पहले ऑप्शन को जरा देख लें हम लोग, ए बी और डी, सी नहीं है। आप यदि इसमें ऑप्शन को नहीं देखेंगे तो भी आप इसको पकड़ सकते हैं। ये देखिए ये प्रॉपर नाउन, ये प्रोनाउन, ये प्रोनाउन, ये प्रोनाउन। तो सबसे पहले किसको रखेंगे, प्रॉपर नाउन को। और प्रॉपर नाउन के लिए फिर ये देखिए पर्सनल प्रोनाउन में सबसे पहले हम लोग किसको प्रेफर करते हैं, तो हम लोग प्रेफर करते हैं फर्स्ट पर्सन को। फर्स्ट पर्सन में ये कार्य कैसा था, सिंगुलर, इसलिए आई, ठीक है, न कि वी, वी मतलब एक से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो कार्य के रेफरेंस में आई। आप बिना सेंटेंस को पढ़े हुए भी बता सकते हैं कि इस सेंटेंस का, इस रीअरेंजमेंट का करेक्ट आंसर हमारा बी डी से होगा। अब पहला बी और दूसरा डी, देखिए कोई बी डी वाला ऑप्शन है क्या, ये है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो कई बार ऐसे क्वेश्चन भी आपको मिलते हैं जिसको आप बिना पढ़े ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा। सबसे पहले ऑप्शन देख ले ए बी और डी, मतलब पहला हमारा सी से शुरू नहीं हो रहा है, कैंसिल। अब इन्हीं तीनों में से किसी एक से होगा। अब देखिए आपको कंफ्यूजन कैसे कैसे होगा, कंफ्यूजन कैसे होगा। यहाँ देखिए अंडरस्टैंडिंग आपको दिख रहा है, यहाँ देखिए अंडरस्टैंडिंग आपको दिख रहा है, यहाँ कॉम्प्रिहेंशन आपको दिख रहा है, यहाँ भी अंडरस्टैंडिंग आपको दिख रहा है। मतलब अब कॉमन फैक्टर हम अंडरस्टैंडिंग नहीं ले सकते, किसी दो में होता तो हम करते। अब यदि इसको अंडरस्टैंडिंग को हम कॉमन फैक्टर मानेंगे तो इन तीनों ही सेंटेंस का एक साथ ग्रुपिंग हम लोगों को करना पड़ेगा, ठीक है। तो ग्रुपिंग तो करना ही पड़ता है। अब सबसे पहले देखिए सी तो पहला होना नहीं, इसलिए इसको छोड़ दें हम लोग। अब हम ए को पढ़ते हैं और बी को पढ़ते हैं, ठीक है।
ए और बी को पढ़ते हैं। चलिए ए और बी को पढ़ते हैं हम लोग। तो understanding a printing text comes from the interaction between printed words one's prior knowledge of the world. मतलब इसमें बताया कि कोई भी प्रिंटेड चीज़ हो, लिखी हुई चीज़ हो, छपाई हुई की हुई चीज़ हो, छपी हुई चीज़ हो, तो उसको समझने के लिए आपके पास प्रायर नॉलेज, पहले से दुनिया के जो प्रायर नॉलेज हैं वो आपके पास होना चाहिए। जैसे आप SSC exam में अपीयर होना चाहते हैं, उसका फॉर्म भरने जाते हैं, तो आपसे पहले उसका क्वालिफिकेशन मांग लिया जाता है। भाई फॉर्म भरने के लिए पहला कंडीशन है कि आपको ग्रेजुएट होना चाहिए CGL के लिए, CHSL के लिए टेन प्लस टू होना चाहिए। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से प्रायर नॉलेज आपके पास होना चाहिए। सेकंड पढ़े जरा, बी को हम लोग पढ़ते हैं। कॉम्प्रिहेंशन इज द एबिलिटी और प्रोसेस ऑफ अंडरस्टैंडिंग। अच्छा, ये अंडरस्टैंडिंग को डिफाइन कर रहा है। अंडरस्टैंडिंग क्या है भाई? तो ये कॉम्प्रिहेंशन का पार्ट है। तो सबसे पहले हमारा किससे शुरू होगा? बी से। अब देखिए बी में हमारे पास दो ऑप्शन है। अब बी के बाद ए रखें या बी के बाद डी रखें। चलिए जरा आप डी को भी पढ़ें। In active reading readers think about their reading and make connections, connections and inference. अब रीडिंग किसको कीजिएगा? जो प्रिंटेड होगा उसी को ना। तो ये देखिए प्रिंटेड टेक्स्ट, मतलब ये है कि पहले बी आएगा, बी के बाद क्या आएगा? तो ये पहला हो जाएगा, इसके बाद ये दूसरा हो जाएगा और ये तीसरा हो जाएगा। ठीक है, प्रिंटेड टेक्स्ट मतलब बी के बाद हमें किसको रखना चाहिए? ए को। तो बी ए वाला कौन सा आंसर हो गया हमारा? ये। ठीक है, तो कभी-कभी कुछ क्वेश्चन आपको इस पैटर्न के मिलेंगे और ऐसे ही क्वेश्चंस के कारण आपके एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस इंट्रोड्यूस किया गया। ठीक है, क्योंकि कई शिफ्ट में जो एग्जाम होता है, कई दिनों तक एग्जाम आपका चलता है, कई शिफ्ट में एग्जाम आपका लगातार चलता है। कुछ शिफ्ट में क्वेश्चन इजी पूछे जाते हैं, कुछ शिफ्ट में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होते हैं, कुछ में एवरेज लेवल के होते हैं। ठीक है, तो जिसमें इजी पूछा गया उसमें बच्चे ज़्यादातर आंसर करेंगे, ज़्यादा उनका अटेम्प्ट होगा, और जिसमें डिफिकल्ट पूछा गया तो उनका अटेम्प्ट कम होगा। ठीक है, तो इसको इक्वलाइज करने के लिए क्या करते हैं? नॉर्मलाइज कर देते हैं। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं, अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे ऑप्शन देखें ए बी और डी, ए बी और डी मतलब सी हमारा नहीं है, सी को हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब चलिए यहाँ पे देखें हम लोग क्या हो सकता है मेरा पहला, ए बी और डी। तो ए को पढ़ते हैं ह्यूमंस वॉक, इसमें कुछ कॉमन है क्या? ये देखिए कॉमन यहाँ पे एक चीज़ दिख सकता है स्पोर्ट्स, और कहीं है क्या? ये रहा स्पोर्ट्स। अब इन दोनों का ग्रुपिंग होगा बी और डी का, ए उससे बाहर निकल गया, ए हमारा पहला नहीं होगा। अब हम क्या करेंगे, जरा बी को पढ़े और डी को पढ़े, पहले बी को पढ़ते हैं। The most useful definitions are those that clarify the relationship of sports to play games and contest. ठीक है, अब जरा डी को पढ़े, sports are part of every culture. Sport क्या है भाई? तो एवरी कल्चर का पार्ट है, पास्ट प्रेजेंट। ये देखिए क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आ गया, पास्ट उसके बाद present. But each culture has its own definition of sports. यहाँ भी स्पोर्ट्स लिखा हुआ है।
तो हर जगह का, हर कल्चर का अपना एक डेफिनेशन है स्पोर्ट्स के regarding, but the most useful definition, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, are those that clarify the relationship of sports to play games. मतलब क्या होगा कि हमारा आंसर शुरू होगा डी से। अब डी में देखिए दो है, डी के बाद क्या आना चाहिए, बी आना चाहिए। जाहिर सी बात है कि डी के बाद बी आएगा, तो ये हो गया मेरा आंसर। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, ड्यू टू दिस। अब यहाँ पे देख लीजिए दो ऑप्शन ए से शुरू हो रहा है, दो ऑप्शन सी से शुरू हो रहा है, अर्थात बी होगा नहीं, डी होगा नहीं। फर्दर मोर ऐसे भी इससे हमारा पहला सेंटेंस कभी शुरू होता नहीं। अब क्या बचा हमारे पास, ए और सी, ए और सी। ए को पढ़े, ए में देखिए ड्यू टू लगा हुआ है, ड्यू टू लग गया तो इससे हमारा पहला सेंटेंस होगा नहीं। किसी चीज़ का कारण बताएगा तो पहले घटना बताए, उसके बाद कारण बताएंगे उसका। तो अब जरा हम लोग सी को पढ़ते हैं। We know that seasons are caused by the earth. ये देखिए अर्थ प्रॉपर नाउन है, तो जाहिर सी बात है आगे बिना पढ़े भी हम कह सकते हैं कि ये होगा हमारा पहला, तो सी वाला होगा पहला। अब सी के बाद बी है और सी के बाद ए है। अब जरा सी में हम लोग देखें, यहाँ पे टिल्ड का यूज़ किया गया और ए में भी यहाँ पे टिल्ड का यूज़ किया गया, मतलब कि सी के बाद क्या आएगा, ए आएगा, तो सी के बाद ए आएगा, तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा option number A. Correct answer क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या सीखने को मिल रहा है। सबसे पहले ऑप्शन रीड कर लो भाई। ऑप्शन रीड करते हैं तो हम लोग को दो ऑप्शन ए से और दो ऑप्शन बी से, मतलब सी और डी से हमारा पहला नहीं होना है, तो ये दोनों हो गए हमारे कैंसिल। अब आ जाइए इन दोनों में, इन दोनों में आते हैं हाउ विल वी एवर. ये देखिए हाउ से शुरू हो रहा है और इसमें देखिए ये रहा प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन रहा मतलब ये हो गया हमारा पहला, तो बी से तो होगा पहला, बी के बाद देखिए ए आ सकता है या बी के बाद डी आ सकता है। अब इन दोनों में देखिए कॉमन क्या है, यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है बिलीव, यहाँ भी देखिए क्या लिखा हुआ है बिलीव, तो बिलीव के आधार पे ये दोनों का ग्रुपिंग हो गया, तो पहला बी हो गया तो दूसरा क्या आएगा डी आएगा, तो बी डी वाला ऑप्शन कौन सा है, बी डी वाला ऑप्शन है हमारा option number B, second option. Next यहाँ से और आगे बढ़ते हैं, फिर चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। अब इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ से थोड़ा स्किप कर दें क्योंकि इस पैटर्न का कुछ क्वेश्चन हम लोग बना चुके, तो अब अगले पैटर्न के क्वेश्चन की तरफ आते हैं। यहाँ पे देखिए अगला पैटर्न का क्वेश्चन क्या है। इस तरीके से आप देखेंगे कि यहाँ पे कोई एक छोटा सा सेंटेंस या क्लॉज आपको गिवन होगा, मतलब आपको कुछ ग्रुप ऑफ वर्ड्स यहाँ पे गिवन होते हैं, ठीक है, और उसके बाद आपको A B C X Y Z या पी क्यू आर इस तरीके से आपको ऑप्शन गिवन होते हैं, ठीक है। और इसमें आपको क्या करना होता है, इनके आगे की बातों को रिलेट करके इसको एक मीनिंगफुल पैराग्राफ में, मीनिंगफुल सेंटेंस में, कंप्लीट सेंटेंस आपको बनाना होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं हम लोग फॉर एज, मतलब वर्षों से, वर्षों से क्या हो रहा है भाई, the Indian psyche has been, मतलब इंडियन लोगों की जो टेंडेंसी रही है क्या रही है भाई, यहाँ पे gear towards devoting one's life, मतलब अपना जो लाइफ है उसको समर्पण कर देना to the welfare of all, सभी के कल्याण में, ठीक है। तो इसका यदि हम लोग आंसर करने का प्रयास करें तो इसके बाद फॉर एज के बाद हमारा पहला क्या होगा, पी हो जाएगा, उसके बाद फिर क्यू हो जाएगा, उसके बाद फिर आर हो जाएगा। तो कई बार जैसा सीक्वेंस गिवन होता है वही हमारा आंसर हो जाता है। तो यहाँ पे फिलहाल हमारा आंसर क्या बना, पी क्यू आर, ठीक है। यहाँ पे आइए, प्राइवेट कंपनीज आर, प्राइवेट कंपनियां क्या कर रही हैं भाई, ये देखिए रिसोर्सेज, ये ड्यू टू, तो यहाँ आर के बाद ड्यू टू की कोई ज़रूरत नहीं है, इज एम आर के बाद कुछ आएगा तो I N G form आएगा। ये देखिए I N G form आया हुआ है, तो पहला किससे शुरू हो जाएगा, पी से। अब पी में देखिए दो ऑप्शन है, पी क्यू आर और पी आर क्यू। अब इसके आगे का पार्ट पढ़ लीजिए। तो क्या कर रहे हैं भाई, एक्सप्लॉइटिंग अंडरग्राउंड वाटर, ठीक है। तो अंडरग्राउंड वाटर या water sources, resources in India, Bharat में जो प्राइवेट कंपनियां हैं वो क्या कर रही है, अंडरग्राउंड वाटर का जो रिसोर्स है उसका दुरुपयोग कर रही है, जमके उसका शोषण कर रही है। क्यों कर रही है भाई, ड्यू टू आउटडेटेड लॉ, क्योंकि उनको रोकने के लिए इस प्रकार का जो, अ, ग्राउंड वाटर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है इसको रोकने के लिए, इसको कम करने के लिए, इसको कर्ब करने के लिए हम लोगों के पास नए रूल्स नहीं है, ठीक है। चलिए तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं कुछ और नए क्वेश्चन की तरफ। बिफोर 1974, ठीक है, 1974 के पहले, अब 1974 के पहले क्या हो रहा था भाई, जरा इसको पढ़िए, ठीक है। अब इसमें आप लोगों को थोड़ा पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो अब इसके बाद क्या होगा, loans provided by the, loan provide किया गया किसके द्वारा पता नहीं है, इसको जरा पढ़ें। World bank were relatively small, अच्छा वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो लोन प्रोवाइड कराया गया होगा वो स्मॉल होगा, ठीक है। द रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, अच्छा ये लोन कैसा था भाई, तो रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट के लिए था, ठीक है। तो अर्थात यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा, तो इसके बाद पहला हो जाएगा आर, उसके बाद क्यू और उसके बाद P, R Q P reverse, ये हो गया आंसर। स्टेम सेल्स, अब जो स्टेम सेल होते हैं वो क्या होता है भाई, तो stem cells are being research, stem cell को क्या किया जा रहा है, रिसर्च किया जा रहा है, ठीक है। किस काम के लिए भाई, specially for forming blood vessel, उसको उस पर रिसर्च किया जा रहा है। किस लिए रिसर्च किया जा रहा है, स्पेशली फॉर, मतलब पहला पी उसके बाद आर, तो पी आर देखिए पी आर ये रहा। तो या तो आप उसको वैसे पढ़ के बना लें या इसमें भी आप ऑप्शन का यूज करके इसको सॉल्व करने का प्रयास कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। तो इस क्वेश्चन में देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करें, इसमें भी हम लोग ऑप्शन को रीड कर सकते हैं। दो ऑप्शन किससे शुरू हो रहा है, वाई से, एक एक से और एक जेड से, तो कोई ऑप्शन बचा नहीं जिसको छोड़ा गया हो, ठीक है। चलिए अब इसमें जरा पढ़ते हैं ऊपर से हम लोग क्या हम लोग को करना है इसमें। I have taken out my, अब ये माई देखिए क्या है, तो माई है पॉसेसिव एडजेक्टिव, तो पॉसेसिव एडजेक्टिव है, इसके बाद हम लोग को क्या चाहिए, नाउन चाहिए, नाउन अर्थात ईयर, ये लिसन क्या है, वर्ब है, ये एंड क्या है, कंजक्शन है, तो ये पॉसेसिव एडजेक्टिव के बाद आ नहीं सकता। तो अब एक ही ऑप्शन बचा वाई, वाई से कितने ऑप्शन है, दो ऑप्शन है। अब इसके आगे फिर हम लोग को पढ़ने की जरूरत है।
Earbuds so I can, तो इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, ये I can, can क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है। इसके बाद क्या आएगा, मेन वर्ब, तो मेन वर्ब क्या है, लिसन। तो सीधा आप ग्रामर का कॉन्सेप्ट यूज करके इसको बना सकते हैं। तो वाई के बाद क्या आएगा, जेड, वाई जेड वाला ऑप्शन उठाइए और आप आंसर क्लिक कीजिए, आगे निकलते चलिए। फिर नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए हम लोग क्या है, it was three o'clock, इसका भी ऑप्शन जरा देख ले, दो ऑप्शन एक्स से एक वाई एक जेड, तीनों ऑप्शन इसमें यूज कर लिए गए हैं। तो इसको हम लोग चलिए पढ़ते हैं। It was three o'clock in the afternoon, मतलब दोपहर के तीन बजे थे। अब तीन बजे थे इसका मतलब कि उसके पहले कोई काम हो रहा होगा या उसके बाद कोई काम होगा, ठीक है। अब ऐसा कुछ ना कुछ आना चाहिए। In the afternoon find our bearers preparing, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, मतलब before we woke to, Y वाला, वाई वाला कितना ऑप्शन है, एक ही ऑप्शन है, सीधा क्लिक कीजिए, आगे निकलते रहिए। मतलब बिफोर we वोक मतलब जब हम लोग जगे उठे उसके पहले तीन बज चुका था, दोपहर के तीन बज चुका था, ठीक है। Next evidently it was too, evidently it was too मतलब प्रत्यक्ष रूप से, स्पष्ट रूप से ये कुछ बहुत ज़्यादा था, it was to, ठीक है। अब देखें इसके बाद हमारा क्या आंसर आ सकता है, it was to dry. देखिए टू के बाद क्या आता है, एडजेक्टिव आता है, जैसे हम लोग यूज करते हैं ना, he is too weak to walk, ऐसा हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, मतलब वो इतना कमजोर है कि चल नहीं सकता, याद कीजिए ऐसा हम लोगों ने पढ़ा था। तो टू के बाद क्या आता है, कोई ना कोई एडजेक्टिव आता है। ऐसे भी टू क्या होता है, एडवर्ब होता है। तो एडवर्ब किसको क्वालिफाई करेगा, वर्ब को, एडजेक्टिव को, या एक एडवर्ब दूसरे एडवर्ब को, या एडवर्ब प्रेपोजिशन को, या फिर पूरे सेंटेंस या क्लॉज को। तो पूरे सेंटेंस या क्लॉज को यहाँ क्लैरिफाई करना नहीं है। तो जेड वाला ऑप्शन देखें हम लोग कितना है, जेड वाला एक ही ऑप्शन है, सीधा आंसर हो गया हमारा जेड, ठीक है। आगे बढ़ जाइए यहाँ से। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। यहाँ पे देखें, then there came faint rays of primrose. ये देखिए प्राइम रोज क्या होता है भाई, अब ये प्राइम रोज क्या होता है, तो प्राइम रोज एक फूल होता है, ठीक है। ऐसा कोई भी फूल जिसके बीच वाला जो पार्ट होता है वो येलो कलर का हो, ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं प्राइम रोज। अब देखिए primrose, of primrose, ठीक है, तो ये ऑफ है, ऑफ क्या है, प्रेपोजिशन है। ये देखिए रे, तो रे के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, रे ऑफ लाइट यूज करते हैं ऐसा, रे ऑफ लाइट। देखिए सीधा इसको उठाइए, रे ऑफ लाइट, मतलब जाहिर सी बात है कि एक्स वाला हमारा आंसर होगा और एक से एक ही ऑप्शन क्लिक हो रहा है, एक ही ऑप्शन गिवन है, इसलिए सीधा हम ऑप्शन नंबर बी को क्लिक करेंगे, यहाँ से आगे निकलते रहेंगे। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलें, at length about an hour later, मतलब बात इसमें की जा रही है कि एक घंटे के बाद, ठीक है। वी, अब वी क्या है भाई, वी है पर्सनल प्रोनाउन। अब इसके बाद देखिए ये फिर दूसरा प्रोनाउन आ जा रहा है, ये देखिए यहाँ पे आर नहीं होगा, यहाँ पे आउट है, ठीक है, यहाँ पे है out of plane. And to, ये देखिए एंड टू, अब टू के बाद क्या चाहिए, कोई ना कोई वर्ब चाहिए, ठीक है। एंड टू कोई ना कोई वर्ब चाहिए, यदि वर्ब आएगा तो वर्ब का फर्स्ट पार्ट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा। अब देखिए यहाँ पे कोई वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है नहीं, तो इसके बाद ये नहीं आ सकता, अर्थात जेड के बाद एक्स नहीं आ सकता, जेड के बाद एक्स नहीं आ सकता, ठीक है। अब सबसे पहले वी, वी के बाद यहाँ पे या तो स्पाइड आएगा, स्पाइड आएगा, ये नहीं आएगा, या तो जेड आएगा या तो एक्स आएगा, ठीक है। अब चलें जरा इसको हम लोग पढ़ के देखें। स्पाइड और लिटिल, या तो जेड आएगा या तो एक्स, एक्स और जेड। अच्छा, दोनों ऑप्शन भी, चारों ऑप्शन इसी से गिवन है, वाई को पढ़ना ही नहीं था हम लोगों को, ठीक है। चलिए जरा हम लोग देखें, जेड को पढ़ते हैं। We out of the plain and to, and to this we dragged ourselves, ठीक है। We spied a little pile of boulders. Boulder क्या होता है? ये बोल्डर देखिए, सड़कों पे जो आ, कहीं सड़कों का निर्माण होता है या रेलवे ट्रैक के किनारे हम लोग जाते हैं तो रेलवे ट्रैक पे आप देखेंगे कि जो रेलवे लाइन की पटरी होती है, ठीक है, उसके आसपास देखेंगे बड़े बड़े बोल्डर्स होते हैं। ये वही बोल्डर है, बड़े बड़े पत्थर के जो चट्टान के जो टुकड़े होते हैं, that is called boulder, ठीक है, ये वही बोल्डर है, ठीक है। Spied a little pile of boulders rising, मतलब ये जो बोल्डर हैं, जो पहाड़ वाले छोटे छोटे पत्थर हैं, उनका ऐसे टीला बना हुआ है, ठीक है। अब फिर इसके बाद क्या हो सकता है भाई, we spied a little pile of boulders rising, ठीक है, out of the plain and to this we dragged ourselves. हाँ, ये एक ज़्यादा सही मीनिंगफुल लग रहा है, ठीक है। तो फिर इसको कैसे घसीटते हुए प्लेन तक, and to this we dragged ourselves, हम लोग इसके तक अपने आप को ले गए, मतलब जहाँ पे ये पहाड़ का ऐसे पत्थर का जो टीला बना हुआ था, कहाँ, प्लेन से बाहर, ठीक है, मैदानी समतल वाला जो एरिया था उससे अलग, ठीक है, तो वहाँ तक हम लोग खुद को कैसे ले गए, ड्रैग करते हुए घसीटते हुए ले गए, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बनना चाहिए, इसके बाद एक्स बनना चाहिए, एक्स के बाद जेड, एक्स के बाद जेड, अर्थात आंसर बना ये। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, कुछ और क्वेश्चन को देखते हैं। ये देखिए फिर हमारे पास इस पैटर्न के क्वेश्चन है जिसमें वन एंड सिक्स गिवन है। अब इसमें हम आपको पहले से बता चुके हैं कि इसके लिए भी आप ऑप्शन को रीड कर सकते हैं। देखिए चारों ऑप्शन को रीड करें तो एक पी से, एक क्यू से, एक आर से और एक एस से। तो सिंपल सी बात है, आप फर्स्ट वाले को पढ़िए और उसके बाद उससे रिलेट कर लीजिए कि कौन सा हमारा दूसरा हो सकता है, ठीक है। चलिए, there was a lamp hanging on the wall, ठीक है। अब इसमें देखिए लैंप वाला कहीं है क्या, ये रहा लैंप, मतलब इसके बाद ये आएगा। सीधा आप रिलेटेड वर्ड को ढूंढ लीजिए और दोनों की ग्रुपिंग कर दीजिए। तो वन के बाद क्या आएगा, एस, अर्थात एस से हमारा पहला सेंटेंस शुरू होगा, हमारा ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो मजा आ रहा होगा अब इस तरीके से बनाने में। यहाँ पे देखिए इस पैटर्न का जो क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें फर्स्ट एंड सिक्स आपको गिवन होता है और बीच में चार सेंटेंसेस या चार क्लॉजेस आपको गिवन होते हैं, इसमें इस तरीके के अनेकों ऑप्शन यूज किए जाते हैं, ठीक है। और विशेष रूप से इस पैटर्न का क्वेश्चन ज़्यादातर आपके मेंस में देखने को मिलता है। जब मेंस में मिलेगा तो थोड़ा डिफिकल्टी लेवल प्री के मुकाबले अर्थात टीयर वन के मुकाबले जब टीयर टू में आप जाएंगे तो टीयर टू में टीयर वन के कंपैरिजन में डिफिकल्टी लेवल इसका थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, ठीक है।
अब चले यहाँ पे देखें चारों ऑप्शन किससे, एस से, तो अब इसको हमें पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। एस के बाद हमें ये फाइंड करना है कि एस के बाद हम पी को रखें या क्यू को रखें या आर को रखें, ठीक है। तो सबसे पहले एस में आ जाए, Carl Sagan in his essay, अपने एसे में, अपने एसे में ये देखिए कहते हैं, जैसे याद कीजिए हम लोग जब अपने स्कूल में कॉलेज में पढ़ रहे थे तब हम लोगों को कुछ लाइंस या कुछ पैराग्राफ गिवन होता था पोएम का या किसी स्टोरी का, और उसको अपने वर्ड में एक्सप्लेन करना होता था, ठीक है, या क्रिटिकल उसका एक्सप्लेनेशन लिखना होता था कॉलेजेस वगैरह में, ठीक है। तो फिर वहाँ पे हम लोग क्या करते थे, in these lines, in these lines the author, या in this poem, in this story the author says, तो वही लिखा गया, कहाँ कर रहे हैं, in this poem the author says, तो इससे रिलेट करके ये मतलब इसके बाद क्या आएगा, क्यू आएगा, इसके बाद क्यू। अब लीजिए इसके बाद क्यू में दो ऑप्शन आ गए, इसके बाद क्यू में दो ऑप्शन आ गए, तो हम लास्ट वाला ढूंढे, in this essay says that we do not fully understand, understand, अब अंडरस्टैंड वाला कोई और ऑप्शन है नहीं, अंडरस्टैंड, अब ये देखिए अंडरस्टैंड के बाद एंड आएगा नहीं, तो सीधी बात है क्या आएगा, पी आएगा, मतलब हमारा आंसर क्या बन गया, हमारा आंसर बना ऑप्शन नंबर डी। तो चलिए चलते हैं अब यहाँ से आगे अगले क्वेश्चन में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। तो अब इस क्वेश्चन में देखिए पहले ऑप्शन को देख लें हम लोग, तीन ऑप्शन ए से एक ऑप्शन डी से, मतलब ये कि हमें बी और सी पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, तो बी कैंसिल हो गया और सी कैंसिल हो गया। अब देखिए यहाँ पे all he could do, he का यूज़ कर लिया गया, ही का यूज़ किसके लिए, अब बॉय के लिए। सीधी बात है कि ए हो गया हमारा पहला आंसर, अब ए आएगा, ए के बाद दूसरा कोई आएगा। अब देखिए ए से तीन ऑप्शन शुरू हो रहे हैं, तो फिर हमें यहाँ पे चेक करना होगा कि ए के बाद हम किसको रखें, बी को रखें, सी को रखें या डी को रखें। अब boy tended his master's dog near a pond, मतलब एक लड़का जो था अपने मालिक के डॉग को लेकर के, कुत्तों को लेकर के कहाँ जाया करता था, पॉन्ड मतलब जो तालाब था, तालाब के आसपास उसके जाया करता था, ठीक है। अब उसके बाद हाउएवर, फिर देखिए जरा सी को पढ़े हम लोग, soon he found the tending, यहाँ देखिए टेंडिंग, ये देखिए टेंडेड, मतलब ये दोनों का ग्रुपिंग बनेगा। तो ए के बाद क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, ए के बाद सी वाला एक ही ऑप्शन है, इसलिए ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते अगले इस क्वेश्चन में देखिए, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, सबसे पहले ऑप्शन को देख ले, बी सी और डी, मतलब ए को पढ़ने की जरूरत है नहीं है, ए क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। अब आ जाइए बी सी और डी, इन्हीं तीनों में से कोई एक होगा हमारा पहला। शुरुआत करते हैं हम लोग बी से, the family was very poor, ये देखिए फैमिली आया, अब परिवार है तो परिवार में एक से ज़्यादा लोग होंगे, तो उसके लिए यूज़ किया गया यहाँ पे दे, उसके लिए यूज़ किया गया यहाँ पे देयर कंट्री। अब जरा बी को फिर से पढ़ें, the family was very poor and was always hungry, जो परिवार था वो कैसा था, बहुत गरीब था, ठीक है, और हमेशा कैसा रहता था, भूखा था भाई। Because there was a war on, क्योंकि एक वॉर जारी था, एक युद्ध वहां पे जारी था, ठीक है। Their country had been invaded by a foreign army, जैसे आप यूक्रेन का एग्जांपल ले लीजिए, ठीक है, तो यूक्रेन में भी बहुत संकट चल रहा है सभी चीज़ों का। क्यों चल रहा है भाई, क्योंकि उन लोगों के वहाँ जो यूक्रेनियंस हैं वहाँ के लोगों पे वहाँ के उनका जो देश है उन लोगों के देश पे किसी दूसरे फॉरेन आर्मी ने इन्वेड कर दिया। मतलब यहाँ से बी और बी के बाद क्या बनेगा, डी बनेगा। तो सबसे पहले बी बनेगा, बी से एक ही ऑप्शन है, इसलिए सीधा यहाँ से आगे निकलते चले हम लोग। चलते हैं अगले पेज में। यहाँ पे आए, यहाँ पे देखिए ऑप्शन सबसे पहले देख लें, ए बी सी डी चारों सही है। तो यहाँ पे क्या करें हम लोग, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये रोम दिखाई दे रहा है। रोम क्या है भाई, तो प्रॉपर नाउन है। तो जाहिर सी बात है कि उससे हमारा पहला आंसर शुरू हो जाएगा। तो आगे हमें कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, आगे हमें कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। सीधी बात है कि हमारा करेक्ट आंसर बन गया ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़े। यहाँ पे इट इज़ माइन, यहाँ पे देखिए इट इज़ माइन, ये बोथ, बोथ क्या है भाई, एडजेक्टिव है। ठीक है, किसी दो के लिए आया होगा। वंस अपॉन अ टाइम, देखिए वंस से या वन से या एट अ टाइम से या देयर से कोई भी सेंटेंस हमारा पहला सेंटेंस से रीअरेंजमेंट का शुरू हो सकता है। तो ऐसा यदि कभी मिलता है और आपको सेंटेंस में कहीं भी प्रॉपर नाउन दिखाई ना पड़े तो उसको ज़रूर से ध्यान से रीड करने की ज़रूरत है। जरा सी को पढ़े हम लोग। Once upon a time two cats were passing through a street. एक बार की बात है, एक समय की बात है कि दो बिल्लियां जो थी किसी स्ट्रीट से गुजर रही थी, पास कर रही थी। ठीक है, both pounced upon it and caught the loaf at the same time. मतलब ये दूसरा तो नहीं होना चाहिए। Suddenly they spotted a loaf, मतलब अचानक से उन दोनों बिल्लियों ने, देखिए यहाँ टू कैट्स है और इस टू कैट्स के लिए क्या यूज कर लिया गया, दे क्या यूज कर लिया गया, तो पहले ये नाउन उसके बाद ये प्रोनाउन, तो सी, सी के बाद बी, ये देखिए सी वाला एक ही ऑप्शन है, तो इतना हमें पढ़ने की जरूरत भी नहीं थी। आइए यहाँ पे देखिए हम लोग, यहाँ पे देखिए ये तेजस्विनी आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ भी देखिए तेजस्विनी आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब इस सेंटेंस में जरा पढ़े हम लोग क्या लिखा हुआ है भाई, तो जरा ऑप्शन को भी रीड कर ले। ए, सी और डी, मतलब बी हमारा पहला नहीं होना है। इन द मॉर्निंग मतलब सुबह में, और इन द इवनिंग मतलब शाम में, तो ये पहले आएगा, इसके बाद ये आएगा, अर्थात डी के बाद क्या आएगा, ए आएगा। तो डी के बाद ए है क्या कोई, डी ए, डी ए, ये डी ए मिल रहा है सी में, डी ए कहाँ मिल रहा है, इसमें देखने को मिल रहा है सी वाले में, थर्ड ऑप्शन में। अब चलिए जरा इसी को हम लोग पहले पढ़ के देखें। सी बी, सी को पढ़े, Tejaswini was known in the village for her devotion to the Lord, मतलब तेजस्विनी नाम की एक महिला है, उसको जाना जाता था उसके गांव में भगवान के प्रति समर्पण के लिए, उसकी भक्ति भावना के लिए। ठीक है, अब भक्ति भावना करती थी भाई। इसके बाद क्या आ सकता है, जरा देखें हम लोग बी को पढ़ के देखें। She would go to the Lord's temple, और वो भगवान के मंदिर में जाया करती थी। कितनी बार, ट्वाइस अ डे, दिन में दो बार, दिन में दो बार जाती थी। पहला कब, सुबह में, और दूसरा कब, शाम में। मतलब जाहिर सी बात है कि पहला होगा सी, उसके बाद होगा बी।
तो यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा, option number C, C B D A, ठीक है। तो इस तरीके से आज के इस क्लास में हम लोगों ने सीखा, आज के इस क्लास में हम लोगों ने सीखा कि किस तरीके से जो, जो आपके रिमेनिंग पैटर्न बचे हुए थे, रिमेनिंग आपके पैटर्न बचे हुए थे कल के क्लास के बाद, अर्थात रीअरेंजमेंट पार्ट वन में वो पैटर्न जो बचे हुए थे, जो डिस्कस नहीं हुए थे, उन सारे पैटर्न को आज के अपने इस क्लास में हम लोगों ने डील किया, सीखा कि कैसे उनको सॉल्व करना है, ठीक है, और उनको सॉल्व करने के लिए हमारा अप्रोच कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे और भी बहुत सारे टेक्निक्स हैं, और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जिसको हम लोग प्रैक्टिस के साथ सीखते हैं। तो इसको केवल थ्योरी में सीख पाना पॉसिबल नहीं है। हालांकि मैक्सिमम चीज़ें हमने आपको यहाँ पे डील कर दी है रीअरेंजमेंट पार्ट वन और पार्ट टू में, ठीक है। तो रीअरेंजमेंट पार्ट वन और पार्ट टू दोनों ही पार्ट को ज़रूर से देखें और इनमें जो भी हमने आपको बताया, जैसे अप्रोच हमने बताया, जो भी कॉन्सेप्ट हमने आपको बताया, इन सब को स्ट्रिक्टली फॉलो करना आप शुरू कीजिए। रिमेनिंग प्रैक्टिस शीट में इसके ढेर सारे क्वेश्चन हैं, तो आप उसको अटेम्प्ट कीजिए। क्लोज टेस्ट के भी क्वेश्चन हैं और रीअरेंजमेंट के भी क्वेश्चन हैं, उनको मैक्सिमम टाइम बनाइए। या और भी इसके अलावा भी प्रीवियस ईयर पेपर या और कहीं से आपको मॉडल पेपर मिलते हैं, आप वहाँ से इसको बनाइए। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, ऐसे कॉन्सेप्ट को जब आप वहाँ पे यूज़ करना सीखेंगे, जब आप इसको यूज़ करना सीख जाएंगे, आप इसके साथ यूज्ड टू हो जाएंगे, फिर देखिए आपसे SSC के रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन यूं ही कैसे मस्ती मजाक में बनते चलेंगे, ठीक है। और ये सब आपका सिलेक्शन करवाने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि रीअरेंजमेंट से आपके टीयर वन में दो क्वेश्चन आता है और दो क्वेश्चन करेक्ट होने का मतलब है चार नंबर का मिलना, ठीक है। और दो क्वेश्चन यदि आपका गलत हो गया तो सोच लीजिए आपके कितने नंबर कटेंगे। एक क्वेश्चन मतलब ढाई नंबर, दो क्वेश्चन मतलब पाँच नंबर आपके चले गए, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन में और घाटा होगा आपको। तो एक्यूरेसी के साथ, स्पीड के साथ एक्यूरेसी आप अटेन कीजिए, ठीक है, और स्पीड प्लस एक्यूरेसी के साथ एग्जाम में अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग फिर कुछ और नए सेक्शन की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो रीअरेंजमेंट को यहीं पे हम लोग स्टॉप करते हैं, समाप्त करते हैं, कंक्लूड करते हैं। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, बहुत जल्द अगले वीडियो में मिलते हैं हम लोग एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।